रहस्मय यात्रा पार्ट फाइव जग्गु सिंग और बहादूर दोनों अभी भी क्रिया में लगे हुए थे वे उस क्रिया को संपन किये बिना उठना नहीं चाहते थे दौलास सिंग भी उस व्यक्ति जिसे उसने अपनी विद्या से अभी तक रोग रखा था उसके पास पहुँचकर अपना हाथ उसके माथे पर रख दिया कुछी देर में वह वेहो शोकर नीचे गिर गया था बाबा ने भी दूर से ही अपनी लकडी को जटका दिया और उससे प्रभावित व्यक्ति भी जमीन पर लेड़ गया इस्तिती ने अंत्रण से बाहर होते देख जगु सिंग और भादुर ना चाहते हुए भी क्रिया से उड़ गये जगु सिंगे आग के पास रखे हुए कुछ दानों को उठाया और मन में कुछ शब्द बोले फिर उन दानों को रमेज की ओर फेके लेकिन बाबा बीच में आ गया बाबा ने कुछ पल के लिए आखे बंद कर ली उसके चेहरे के भावों से कुछ समय के कष्ट का अनभौलग आया जा सकता था दौलस सिंग ने बहादुर की नजरों से नजरे मिला कर कुछ बोलना प्रारम किया बहादुर शान्त खड़ा रह गया बाबा जगु सिंग से बोला ये करके तुम्हें जो भी हासिल होगा उससे ज़्यादा तुम्हें उसकी कीमच चुकानी होगी इस तरह ये सब काम करना गलत है बाबा की बातों का मानो जगु सिंग पर कोई भी असर ना हुआ उसने पुना बीज उठाए और कुश शब्दों का उच्चारण करना प्रारम भी किया था कि बाबा ने जगु सिंग की आँखों में आखे डाल कर उसकी दिमागों नियंत्रित करना प्रारम किया कुछ ही पलों में जगु सिंग का मुँँ खुला रह गया वह कुछ भी बोल नहीं पा रहा था बाबा की आखे अभी भी जगु सिंग की आखों से मिली हुई थी बाबा ने अपना हाथ नीचे किया और हथेली खोल दी जगु सिंग का हाथ भी नीचे हुआ और उसकी हथेली में जिसमें बीच थे बाबी कुल गई इस बीच गोलू को होशा गया था, वह सैम हुआ सब देख रहा था इस तरह से अपने और अपने साथियों को हारता देख, जगु सिंग ने लड़ने का प्रयाज छोड़ दिया बाबा और दौलत सिंग भी समझ चुके थे कि उन्हें सबक मिल चुका है बाबा और दौलत सिंग दौनों ने अपने प्रभाव से दौनों को मुक्त कर दिया लिकिन होनी शायद उन्हें दौनों को उनके किये दंड का दंड देना चाहती थी हर बड़ी में भागते समय दौनों उस तेज जलती हुई आख पर गिर पड़े जिससे मुक्ष व्यक्ति का आधा चहरा और सहायक बहादुर का एक हाथ पूरी तरह से जल गया आधा चहरा इतना जल गया था कि उस सोर की आख, कान, नाख सभी पूरी तरह से जल कर बरावर हो गए थे उसी समय देखकर कहा जा सकता था कि वह हिस्सा जीवन भर के लिए बर्बाद हो चुका है ये उसके लिए इश्वर के द्वारा दी गई सजा थी इसके बाद भी वे दौनों और उनके साथ ही भाग कड़े हुए कुछी देर में गाओं के बारा से पंदरा लोग आ गए वे उन भागते हुए व्यक्तियों को पहचान गए थे जो कि बस्ती के बाहर रुके थे रमेश ने बच्चे को चारपाई से खोल दिया गोलू भागता हुआ अपने पिता पंडिजी से लिपढ़ गया पंडिजी गोलू बेटा तो ठीक तो है न गोलू हाँ पिता जी मा कहती है न कि जब भगवान को किसी के रक्षा करनी होती है तो वो किसी ना किसी को भीज देता है भगवान ने हमें बचाने के लिए इन लोगों को भीजा है गोलु की भोली भाली बातों से पंड़े जी के आँखों से आशु निकलाए हाँ बेटा इन्हें भगवान नहीं भेजा है नहीं तो इस घने जंगल और सुनसान इलाके में आधी रात को कोई तुझे क्यों बचाने आता रमेज, बाबा, दौलस सिंग सब भी उनकी बातें सुन रहे थे अचानक अजनबी का ध्यान आते ही तीनों अजनबी की ओर गए दौलस सिंग ने अजनबी के माते परहाथ रखा फिर बाबा को कुछ इशारा किया तो बाबा ने भी अजनवी की सिर्फ बरहात रख दिया कुछी देर में अजनवी को होशा गया वा उठकर खड़ा हो गया अंडिजी और गाउवालों ने चारों का हाथ जोड़कर धन्यवात किया और गोलु को साथ लेकर गाउं की ओर चले गए गाड़ी के हार्म की आवास सुन्दाई देते ही रमेश ने दौला सिंग अजनवी और बाबा की ओर देखा और तेजी से गाड़ी की ओर चल पड़े चारों के गाड़ी के पास पहुंसते ही सामने खड़े आदेश ने कहा चल दी आये आप लोग कहां चल गए थे गाड़ी के इंजन टेक्निशन ने ठीक कर लिया है गाड़ी चलने ही वाली थी तो मैंने चैन खीच दी आप लोगों के लिए रमेश आदेश की ओर देखते हुए बुला धन्यवाद आदेश भाई वैसे हमारे आने तक यह गाड़ी कहीं जाने वाली नहीं थी यदि चैन खीचने के लिए तुम नहीं होते तब भी रमेश अपनी पूरी बात करते हुए बाबा की ओर देख कर मुस्करा दिया बाबा दौला से और अजन भी हस देते हैं लेकिन आदेश सोच वे पड़ जाता है सभी गाड़ी में बैठ चुके थे गाड़ी धीरे धीरे अपनी गती पकड़ रही थी रमेश ने घड़ी देखी तो घड़ी ढ़ाई बजा रही थी रमेश अजन भी जी बाकियों के बारे में तो हम जान गए लेकिन आप अजन भी कुछ सोच कर बोलाओ ठीक है तो सुनिये मैं डाक्टर विशाल हूँ मैं पेशे से डाक्टर था लेकिन एक एक्सिडेंट के बाद पिछले दो वरसों से मुझे 24 घंटे से जादा कुछ भी याद नहीं रहता है सब ही डाक्टर विशाल की बाते सुनकर दंग रह गए रमेश ओ इसलिए आप बार-बार डायरी में जरूरी बाते लिखते रहते थे अजन भी हाँ क्योंकि अगले 24 घंटे में वो सब में भूल जाऊंगा दो वरस पहले जो जनवरी का समय था जब मैं गाड़ी चला कर हाईवे पर एक मरीश को देखने रात में जा रहा था तब ही एक बस से मेरी गाड़ी का एक्सिरेंट हो गया था मेरी जान तो बजगी थी लेकिन उसके बाद मेरे सिर में जोट लगने के कारण मुझे 24 गंटे से जादा कुझे भी याद नहीं रहता है इस कारण मेरी डाक्टर की प्रेक्टिस भी बंद हो गई थी इसी कारण मैं किसी से भी अपना परचै नहीं बताता हूँ क्योंकि आगे बात पढ़ने पार मैं उन्हें पुरानी बाते तो बता नहीं सकता था लेकिन मैं तो आप लोगों को ये कैसे संभव है बिना टायरी देखी ही ये मैं कैसे बता पा रहा हूँ मुझे पिछले दो साल की बाद भी पूरी तरह से आद है रमेश बाबा और दॉलस सिंग अजनभी की बिमारी ठीक हो जाने से खुश थे आदे इसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था बाबा रमेश आप पूछ रहे थे न कि ये अजनभी हमारे साथ क्यों है अब आप समझ गया होंगे कि इनको भी इस रहस्मय यात्रा में ठीक होना था इस कारण ही हमारे साथ महां थे डॉक्टर विशाल हाँ मुझे अब सब कुछ समझ में आ रहा है ये भगवान की ही एक योजना थी और इस योजना में मुझे ठीक करना भी एक कारी था बोलते हुए डॉक्टर विशाल की आँखें आसों से डब डबा गई रमेश मानो जितनी भी योजना बना ले लेकिन दैवी योजना जिस तरह काम करती है वो आकलपनी होती है डॉक्टर विशाल मैंने इन सभी बातों को कभी भी नहीं माना लेकिन आज इस नियात्रा में अन्भो किया कि इन बातों पर तब ही यकीन हो सकता है जब ये आप पर या आपके सामने घटित होती है रमेश बाबा आप ये बताईए कि इनकी याददास्त की समस्या ठीक होने का कारण इनका सिर्फ पत्थर से टकराना था या जो आपने और दौला सिंग जी ने इनकी सिर्फ पर हाथ रखकर जो भी क्रिया की थी उसका परिणाम था बाबा मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि इनके इस घटना करम में होने का कारण मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि मैं जब भी इनकी दिमाग को पढ़ने की कोशिश करता था इस यात्रा के कुछ घंटे पहले तक ही पहुँश पाता था जब मैंने इनके सिर्फ पर हाथ रखा तो मैंने इनकी दिमाग की आदास्त में बहुत आगे जाने की कोशिश की दौलसी मैंने भी अपनी विद्या का प्रियोग इनकी दिमाग को सम्मोहित कर इन्हें होश में लाने के लिए किया था बाबा इसलिए यह ठीक से नहीं कहा जा सकता है कि किस कारण से इनकी आदास्त की समझ से ठीक होगी शायद यह भी देवी योजना का ही कोई हिस्सा हो डौक्टर विशाल जो भी हो लेकिन हमारा विज्ञान कहता है कि हमारे दिमाग में याद दास्त रखने के लिए कई वर्च्वल परतें काम करती हैं और बढ़ते समय के साथ साथ पुरानी यादें पीछे होती चली जाती हैं और नई घटनाएं उनके सामने आती जाती हैं जब हमें पुरानी यादों की आवशक्ता होती है तो हमारे दिमाग उन पीछे की परतों तक पहुँचकर उन्हें पुना सामने ले आता है जिसे मेमरी रिकॉल कहा जाता है मेरे दिमाग ने पुरानी यादों तक पहुँचने की चमता खो दी थी जो आज की इस यात्रा की घटनाय में वापस आगी रमेश बाबा इस घटना करम में देखा जाए तो इन सभी ज्यान, विद्याओं और भक्ती में श्रेष्ट क्या हुआ बाबा इस पूरी यात्रा में हम सभी को एक बाद समझनी चाहिए कि रमेश आप जैसे ग्यानी, मुझे जैसे तांत्रिक और दौलस सिंग जी जैसे सम्मोहन विद्या के ग्याता इस सभी को किवल एक निमित बनाया गया और वो भी एक सीधी सादे भक्त उस बालक को बचाने के लिए जिसका ना ही ग्यान से, ना ही तंत्र से और ना ही अनविद्याओं से ही कोई संबंद था रमेश सच है बाबा और साथ साथ डौक्टर विशाल को भी यहां पहुँचा कर उनकी सहायता का फल भी उन्हें दे दिया और बाबा पू मेरा घ्यान का एंकार भी तोड़ दिया साथ ही अनविद्याओं का घ्यान भी आपके द्वारा करा दिया गया बाबा रमेश की बातों को सुनकर मुस्क्रा देते है अब आराम किया जाए उपर वाले ने जितना समय आराम करने के लिए दिया है उतना कर लेना चाहिए रमेश, दौलस सिंग, डॉक्टर विशाल और आदेश सभी बाबा की बातों पर चोडों से हस देते हैं रमेश कुछ देर बाद धीमेश्वर में बोला बाबा जब मैं सो रहा था तब आपने हमसे कुछ कहा था क्या बाबा, कब? रमेश, लगभग बारा बज़े के पहले जब सभी सो रहे थे बाबा, मैं तो आप लोगों के सामनी ही सोकर उठा था जब आप लोग गाड़े से उतरने के लिए खड़े थे रमेश, हाँ वो तो है, फिर वो किसकी आवाज रही होगी, शाय स्वपनी ही होगा बाबा ने वापस से अपनी चादर नीचे बिचा ली और लेट गए सभी अपनी अपनी बर्द पा लेट चुके थे आदेश ने बड़ी लाइट बंद कर दी लाइट बंद होते ही रमेश को कुछ ध्यान आया है रमेश, आदेश भाई, बारा बजी के पहले बड़ी लाइट के साथ चोटी लाइट भी बंद हुई थी क्या मेरा मतलब यहाँ बिलकुल अधेरा था आदेश, नहीं चोटी लाइट तो लगतार ही चल रही थी रमेश, नहीं नहीं कुछ नहीं, आप आराम करो रमेश को अब यकीन हो चुका रहा था कि हो ना हो, वो स्वप नहीं था जिसमें उसके आगे के मार्क की कोई बात कर रहा था सभी सोने के लिए लिट चुके थे, रमेश ने भी आँखे बंद कर ली ठकान अधे को जाने के कारण सभी की नीन जल्दी ही लग गई रमेश, तुम सो गए क्या? रमेश, मैं अभी सभी से यही पूछ रहा था कि मुझसे किसने बात की थी मतलब कि वो आप ही थे लेकिन आप मुझे दिखाई क्यों नहीं देते हैं? और आप है कौन? और हाँ, मुख्य बात तो यह कि क्या मैं स्वपन देख रहा हूँ? या ये सब सच्वर हो रहा है? रमेश, इन सभी प्रश्णों के उत्तर तुम्हें बात्रों मिल जाएंगे अभी तुम्हें चक्रों के बारे में जांकारी होनी चाहिए रमेश नया अस्चर से पूचा कैसे चक्र? मानों सरीर में इस्थेद साथ चक्र रमेश, हाँ मैंने पढ़ा है कि मानों योग के द्वारा इन चक्रों को जागरत कर सकता है लेकिन कुछ ज़्यादा इनके बारे में पता नहीं है तो सुनों और देखों अचानक से रमेश को अंधेरे में योग मुद्रा में बैठे हुए योगी दिखाई देते हैं जिनका शरीर तो इस पच्ट नहीं देखा जा सकता था लेकिन हलकी नीली आभा के साथ शरीर की आकरती जरूर दिखी जा सकती थी वो आकरती हलकी प्रकाश मान थी पहला चक्र होता है मूलाधार चक्र यह अभी हित्तों में एस तेज के रूप में दिखाई दे रहा है यह मानों के बहुतिक शरीर का केंद्र माना जाता है यह चक्र रिड़ की अड़ी के सबसे निचले हिस्से के नीचे होता है यह चक्र चौकूर और श्वर्ण वणका है। योगी की साधना से इसे जागरत किया जा सकता है। रमेश पता कैसे चलेगा कि यह चक्र जागरत हो गया है। भौतिक रूप्स में यह काम का इस्तान है। लेकिन साधना से जब यह चाक्रत होता है तो यह प्रम्पचरिय में परिवर्दित हो जाता है अर्थात भोग से आध्यात्मों में परिवर्दत का मूल आधार यह है। दूसरा चक्र होता है स्वाधिश्ठान चक्र उन्योगी की छाया में पहले चक्र के उपर अर्द्चंद्रकार जलत तक्तों की तरह तेजपुंज प्रकट होता है। यह स्थान बहुत रूप से पहले चक्र के उपर जहना के पीछे रीर की अटी के पास होता है। इस स्थान में आविश्वास, अवेलना, खुरूरता, सर्वनाश, संबंधी, विचार, संबंधित होते हैं। रमेश और जब यह चक्र जागरत होता है तो उस मानों के इर्शा, द्वेश, अविश्वास, अवेलना, खुरूरता, घृणा, संबंधी, विचार, परिवर्थित हो जाते हैं। और करुणा, विश्वास और स्वीक्रती का रूप ले लिते हैं। है रमेश, इसका मतलब जिस व्यक्ति का स्वादिष्ठान चक्र चागरत हो जाता है, वक करुणा, विश्वास और स्वीक्रती से भरपूर होता है। हाँ, और आविश्वास, अवेलना, खुरूरता, सर्वनाश, संबंधी, विचार का पूर्था अभाव हो जाता है। किसरा चक्र है मनिपूर चक्र? यह चक्र नाभी के पीछे रीड की हड़ी के पास होता है। यह उर्जा का सबसे बड़ा केरेंद्र हैं, और यहीं से पूरे शरीर में उर्जा प्रसारित होती है। अनावशक, शर्व, दुष्टता भाव, इर्शा, विशार, द्रश्णा, मोह, ग्रणा और भाव, इसी चक्र से नियंद्रित होते हैं। जब साधना से यह चक्रत जागरत हो जाता है, तो उस मानों में अनावशक, शर्व, दुष्टता भाव, इर्शा, विशार, त्रश्णा, मोह, ग्रणा और भैयादी समाप्त हो जाते हैं। वह इश्पष्ट विचारवाना, प्रीम का सागर, मोह, ग्रणा रहत और निर्भै हो जाता है। मानों शरीर और इसके मन पर पढ़ने वाला प्रभाव सीधे इस चक्र को प्रवावित करता है। रमेश को इस चक्र के बारे में सभी उत्तर बीच में टोके बिना ही मिल गए थे इसलिए वाशांद रहा। चौधा चक्र है अनाहाच चक्र। दौनों फेफडों और पसलियों के बीचों बीच हरदय के पास रीड की हटी में यह चक्र होता है। दीसरी चक्र के ऊपर योगी की चाया में शटकोड आकार का हलका हरा तेश पुझ प्रकट होता है। चिंता, आशा, चेश्टा, एहंकार, आविवेक, विकलता, दंब, कपटता, वितर्क, आदी इससे नियंत्रित होते हैं। जिस मानों में अनहाच चक्र जागरत हो जाता है, उस मानों में ये विक्रतियां समाप्थ हो जाती हैं। वह चिंता रहत, किसी से आशा ना रखने वाला, चेश्टा रहत, आहंकार रहत, विवेक पूर, दंब रहत, निश्कपट हो जाता है। योगी की जाया में कंट के पास एक बहुरंगा तेजपुंज प्रकट होता है। पांचवा चक्र होता है विशुद्ध चक्र। यह चक्र कंट के पीछे इस्तित है। इस चक्र से द्वेत भाव समापत हो जाता है। अर्थात में आत्मा हूं का भाव आ जाता है। तो इस चक्र का जागरत होना माना गया है। इस चक्र के जागरत होने पर परम आनंद की प्राप्ति होने लगती है। इस कारण अक्सर मानव इससे ही पूर्ण आनंद मानकर रुख जाता है क्योंकि इसके पहले मानव सांसारिक दुखों में जकड़ा रहता है इसलिए आज इस आनंद की गति को उप्राप्त करके वो वही इसते रहना चाहता है संगीत के सातों स्वर भी इसी चक्र की देन है कुंडली शक्ति की जाकरत होने से जो धनी आती है वह इसी चक्र से आती है इसके उप्रांद मानव कल्यां इश्वर में समरपन और आनंद के भाव से परिपून होता है छटा चक्र है आज्या चक्र योगी की छाया में तौन प्रगुटी के पीचो पीच एक तेजबुच प्रगट होता है ये दो पक्गुडी वाला चक्र है एक काली और एक सफेद सफेद रंग इश्वर की ओर जाने का संकेत है और काली सांसारिक्ता की ओर ये पांचो तक्तों और मन के उपर है इस चक्र की जागरत होने पर अहम ब्रह्मासमी का भाव आ जाता है अर्थात में एक आत्मा हूं से उठकर हम ही ब्रह्म हैं का भाव प्रगट होता है जिससे कई आत्मा हैं का भाव समाप्त होकर सभी में एक ही आत्मा है का भाव आफ्तरित होता है जिससे सारे भीद समाप्त हो जाते हैं और मन मुक्ता आवस्था में पहुँच जाता है रमेश मानो उस आवाज में खोता जा रहा था उसको ऐसी अन्भूती हो रही थी जो उसे पहले कभी भी नहीं हुई थी वो इस अन्भाव से बाहर नहीं निकलना चाहता था सात्वा चक्र है सहस्त्रांत चक्र योगी की छाया है वे मस्तिस्क के उपर एक तेजपुँच प्रकट होता है यह सहस्त्र पंकडी वाला चक्र है सभी चमकता रंग का है इस चक्र का कोई मंत्र नहीं है क्योंकि यह सबसे परे है यह स्वयम ब्रह्म में लीन हो जाने के अन्भूती है इसके जागरत हो जाने के बाद कुछ भी पाने को शेष नहीं रह जाता है यहां तक की माना या होना सब समाप्त हो जाता है इसे अनभाव करने वाला परमान से हो जाता है इसलिए इसे दिर्वोर्ण चक्र भी कहा जाता है इसे मुख्च का द्वार भी कहा गया है आवास शांत हो जाती है उस दिर शांत रहने के बाद रमेश बोला आपकी बातों और बताए इस ग्यान में तुम्हें जैसे खोई ही गया था जवाब में कोई भी आवास नहीं आई रमेश उस योगी की छाया को लगातार देख रहा था झाल